Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 25th of August 2021. तो गाइस आज है तारीख 25 अगस्त 2021 और है वेडनेसडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। नाउ बढ़ते हैं आगे, शुरुआत करेंगे एक छोटे से शानदार मोटिवेशन के साथ। आज का मोटिवेशन बोलता है never stop learning because life never stops teaching. आपको ज़िंदगी में सीखना कभी नहीं छोड़ना है, हमेशा कुछ ना कुछ लर्न करते रहना। इसके पीछे का मेन कारण है क्योंकि ज़िंदगी आपको हमेशा कुछ ना कुछ नया सिखाती रहेगी। तो यहाँ पर ध्यान रखना है, हमेशा कुछ नया सीखना है और जितनी भी आपसे मिस्टेक्स हुई है उनको आगे दोहराना नहीं है। साथ ही साथ यहाँ पर फोकस ये करना है कि जो भी आपने गोल अचीव किया है उसके तरफ आप लोग पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ो, अपने अंदर जो पॉजिटिव एटीट्यूड है उसको लेकर आगे बढ़ो, क्योंकि जैसा हम लोग सोचते हैं उसी प्रकार की चीज़ें लाइफ में इंप्लीमेंट होने लगती हैं। तो पॉजिटिव सोचोगे, थोड़ा सा मेहनत करोगे तो वही सारी चीज़ें लाइफ में होने लगेंगी। वही सारी चीज़ें आज के टाइम पर हमें ज़रूरत भी है कि हम लोग अपने गोल को इन चीज़ों के माध्यम से अचीव कर पाएँ। बढ़ते हैं आगे, एक बार नज़र मार लेते हैं कौन कौन से आर्टिकल्स का डिस्कशन करना है हम लोग आज के वीडियो में। सबसे पहला आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। यहाँ पे हम बात करेंगे linguistic culture of Indus valley civilization के बारे में। इस वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा इंडस वैली सिविलाइजेशन क्या था, यहाँ पे क्या क्या हम लोग को इंपॉर्टेंट चीज़ें मिली थी। ये टॉपिक आपका UPSC GS paper one art and culture के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। देन उसके बाद सेकंड आर्टिकल आपका एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। हीट वेव्स बढ़ते हुए नजर आए हैं। 2019 का कुछ डेटा बाहर आया है जहां पर पता ये लगा कि हीट वेव के कारण बहुत सारे लोगों की मृत्यु हुई है। इसके बारे में डिस्कशन होगा, क्या है हीट वेव्स, इसके क्या साइड इफेक्ट्स है, इसका क्या सोल्यूशन हो सकता है, सभी चीज़ कवर करेंगे। इनफैक्ट यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, ये जो वीडियो है ये यूपीएससी प्लस स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। उसके बाद हम बात करेंगे पोलियो के बारे में। पोलियो काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहा है पिछले कुछ दिनों में, तो हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं। जानेंगे न्यूज़ में क्यों है, मैं सारे इंपॉर्टेंट सोर्सेज भी आपको दिखाता रहूँगा कहाँ कहाँ से आर्टिकल्स को लिया गया है। उसके बाद हम लोग फोर्थ आर्टिकल में बात करेंगे जियो टूरिज्म के बारे में। तो नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स के अंदर जियो टूरिज्म को प्रमोट करने की बात करी गई है। अभी कोविड खत्म होगा तो जियो टूरिज्म वहाँ पे चलेगा, तो यहाँ पर इस आर्टिकल में आपको बहुत कुछ नया जानने को मिलने वाला है। एट द लास्ट हम बात करेंगे एक्सरसाइज कोंकण 2021 हुई है अभी, ये कहाँ पर हुई है, सब कुछ मैप के थ्रू कवर करेंगे। प्लस इस एक्सरसाइज से क्या बेनिफिट होता हुआ नजर आएगा उसको भी हम लोग कवर करने वाले हैं। तो बढ़ते हैं आगे गाइस। आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और यह है मेरी Instagram ID Deepak Yadav education, यहां पर जाकर मुझे फॉलो कर लेना। अपनी जितनी भी क्वेरीज है मुझसे आप लोग यहाँ पर पूछ सकते हो। इन दोनों के ही लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे।
अब आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ और यहाँ पे करना है हमें, वो है जो हमने कल करंट अफेयर डिस्कस किए थे उसका फटाफट रिवीजन कर लेते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों की डिमांड आती है कि जो हमने करंट अफेयर पिछले दिन पढ़ते हैं उन सब का रिवीजन भी डेली बेसिस पर कराया करो। तो यहाँ पर मैं डेली बेसिस पर पिछले करंट अफेयर का रिविजन भी कराता हूँ ताकि हम लोग चीज़ों को अच्छे से कनेक्ट कर पाएँ और लंबे समय तक याद रख पाएँ। कल हमने डिस्कशन किया था स्टेट ऑफ द क्लाइमेट के बारे में। तो ये जो लैटिन अमेरिका वाला एरिया है, खासकर कौन सा, जो साउथ अमेरिका वाला पोर्शन है, साथ ही साथ जो कैरेबियन आइलैंड्स है, यहाँ पर क्या हुआ है, क्लाइमेट चेंज का इंपैक्ट बहुत ज़्यादा देखने को मिला है। गर्मी बहुत तेज़ी से बढ़ी है, उसी के कारण लोग आज के टाइम पर वहाँ पे बहुत ज़्यादा परेशान देखने को मिलेंगे। इनफैक्ट बहुत सारे लोगों की डेथ हुई है, ये हम लोगों ने डिस्कस किया था डिटेल में। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मैं आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ, रिवाइज करवा रहा हूँ, ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहा हूँ। कल मैंने बहुत ज़्यादा डिटेल में डिस्कशन किया है, क्योंकि ये खास बात इस वीडियो की है कि हम लोग डेली पाँच आर्टिकल डिस्कस करते हैं और वो पाँच आर्टिकल के अंदर इनफ डिटेल होती है प्रीलिम्स एंड मेन्स के पर्सपेक्टिव से। ओके, उसके बाद हमने कल बात करी थी इंडिया के वूल सेक्टर के बारे में। जो ऊन का सेक्टर है वो काफ़ी हद तक डिक्लाइन होता हुआ नजर आ रहा है और हम लोग क्या कर रहे हैं आज के टाइम पर इंपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं। इनफैक्ट इंडिया के अंदर जो ये शीप है, इनका प्रोडक्ट मतलब जो शीप है ये सबसे ज़्यादा पाई जाती है। लगभग भारत की जो रैंक है वो तीसरे नंबर पर देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर कि मतलब हम लोग जो है इतना इतना शीप हमारे पास देखने को मिल जाएगा, बट फिर भी क्या है वूल का प्रोडक्शन नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ हम लोगों ने कल डिस्कस की थी। उसके बाद हमने बात करी थी डिफेंस इंडिया स्टार्टअप चैलेंज 5.0 के बारे में। इस चैलेंज के रिगार्डिंग यहाँ पे क्या होगा, डिफेंस प्रोडक्शन के ऊपर ध्यान दिया जाएगा। जो डिफेंस इक्विपमेंट्स है उसका ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन हो हमारी कंट्री के अंदर, खुद इंडिजीनियस प्रोडक्शन हो, ताकि हम लोग डिफेंस सेक्टर के अंदर अपनी कंट्री को ग्रो करें, साथ ही साथ जो है उस मैन्युफैक्चरिंग आइटम्स को दूसरी कंट्रीज को भी दे सकें और उससे क्या होगा, हमारी इकोनॉमी वगैरह जनरेट होती हुई नजर आएगी। देन उसके बाद हमने बात करी थी उत्तराखंड नारायण कोटी टेम्पल के बारे में। यहाँ पे कल मैंने आपको Nagara style of temple architecture के बारे में समझाया था, जो कि अगेन एक इंपॉर्टेंट पार्ट है आपका आर्ट एंड कल्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो उसको एक बार देख लेना क्योंकि वो पिक्चर के थ्रू मैंने समझाया था, तो पिक्चर में ही आपको वो क्लियर हो पाएगा। उसके बाद एट द लास्ट हमने बात करा था तुंगभद्रा डैम के बारे में। तो क्वेश्चन आप लोगों से यह है कि तुंगभद्रा डैम कहाँ पर है, कौन सी रिवर के ऊपर बना है। कल मैंने इसके बारे में चर्चा करी थी डिटेल में। ओके, नाउ बढ़ते हैं आगे, शुरुआत करेंगे आज के वीडियो को। पहला आर्टिकल जीएस पेपर वन हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि जो आपका हिस्ट्री का पोर्शन है वो जीएस पेपर के वन के अंदर स्टैंड करता है। यहाँ पे एक आर्टिकल आया है Indian Express के अंदर, यहाँ पे आप देख पाओगे चर्चा हो रही है कि जो एंशिएंट द्रविडियन लैंग्वेज है इसका कहीं ना कहीं लिंक है इंडस वैली सिविलाइजेशन से। सब कुछ डिस्कस करेंगे, द्रविडियन लैंग्वेज क्या है, इंडस वैली सिविलाइजेशन क्या है, और फिर उसके बाद यहाँ पे एक आर्टिकल के अंदर ये भी बताया गया है, न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि पता यह चला है जो इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग थे ना, वो कहीं ना कहीं मीट को डोमिनेट कर रहे थे, ठीक है। मीट का यहाँ पे खाया जा रहा था, जो बीफ है वो खाया जा रहा था, ये हम लोगों को पहले नहीं पता था, बट अब यहाँ पे कुछ नई फाइंडिंग्स हुई हैं, नई रिसर्च पेपर आए हैं, तो उसके थ्रू हमें ये सारी चीज़ें पता चली हैं। और इंडस वैली सिविलाइजेशन अभी हाल ही में काफ़ी ज़्यादा चर्चा में था, आपको मालूम होगा जुलाई 2000 में यूनेस्को ने जो हड़प्पन सिटी है धोलावीरा की गुजरात के अंदर, उसको भारत का चालीसवां वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर कर दिया है, तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। अब हम समझेंगे पहले इंडस वैली सिविलाइजेशन और द्रविडियन लैंग्वेज का एग्जैक्टली क्या लिंक है। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन का जो लैंग्वेज रूट्स है, जो कि वहाँ की भाषा है, वो कहीं ना कहीं प्रोटो द्रविडियन के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी। और जो ये प्रोटो द्रविडियन है ये खुद एक एंसेस्ट्रल यानी एक पुरानी सी भाषा है मॉडर्न द्रविडियन लैंग्वेज की, तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। तो कहीं ना कहीं इंडस वैली सिविलाइजेशन की जो लैंग्वेज है वो द्रविडियन लैंग्वेज से लिंक करती हुई नजर आएगी। इनफैक्ट जो इनके बेसिक वोकेबुलरी थी, देखिए जो भी यहाँ पे वोकेबुलरी आइटम्स थे इनके, ठीक है, वो भी यहाँ पर आप कह सकते हो कि प्रोटो द्रविडियन के अंदर देखने को मिल जाएंगे, एंसेस्ट्रल द्रविडियन लैंग्वेजेस के अंदर देखने को मिल जाएंगे। ये जो द्रविडियन लैंग्वेज है इसका बहुत बड़ा इतिहास रहा है नॉर्दर्न इंडिया के अंदर, ये आपको ध्यान रखना है। और बहुत सारी लैंग्वेज यहाँ पर बोली गई है इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर, लेकिन यहाँ पर प्रोटो द्रविडियन के ऊपर काफ़ी ज़्यादा ध्यान दिया गया है। अभी मैं आपको बताऊंगा एग्जैक्टली द्रविडियन लैंग्वेज क्या है, लेकिन उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हम लोग कवर कर रहे हैं। उसके बाद जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है और भी बहुत सारी सिविलाइजेशन आपको देखने को मिल जाएगी, वो सब अक्काडियन लैंग्वेज का इस्तेमाल कर रहे थे। कुछ वर्ड्स जो है अक्काडियन में बोलते थे। ये जो लैंग्वेज है अक्काडियन, ये मेसोपोटामिया में बोली जाती थी, आपको ध्यान रखना है। और ये जो आप कह सकते हो कि सिविलाइजेशंस है, खासकर यहाँ पर आपको तीन सिविलाइजेशंस देखने को मिल जाएंगे जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक तो इंडस वैली सिविलाइजेशन है जिसकी काफ़ी ज़्यादा चर्चा होती है, उसके बाद मेसोपोटामिया हो गया, ठीक है। तीसरा कौन सा है आप लोग बताओगे नीचे कमेंट सेक्शन में, आगे मैं आपको बताने वाला हूँ। ये जो मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन है ये कहाँ पर एग्जैक्टली आज के टाइम पर, ये जो कि इराक और कुवैत के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। ये पहले हुआ करता था तिग्रिस और यूफ्रेट्स रिवर के ऊपर। आज के टाइम पर जो ये सारी जगह है वो इराक और कुवैत के अंदर देखने को मिल जाएंगी। अब हम बात करेंगे इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में। अब ये जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है इसको हम लोग इंडस सिविलाइजेशन भी बोलते हैं। उसके बाद यहाँ पे इसको हड़प्पन सिविलाइजेशन भी बोला जाता है, क्योंकि जब यहाँ पर ये सब एक्सकेवेट किया गया था, खुदाई करके जब चीज़ें मिली थी हमें, जो पहला शहर था वो हड़प्पा मिला था, जो पंजाब पाकिस्तान में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो वो पहला शहर मिला था, तो आप कह सकते हो उसी के बेसिस पर इसको हड़प्पन सिविलाइजेशन भी बोलते हैं। मैंने जैसा बताया तीन टाइप की आपको दुनिया भर में तीन सबसे पुरानी सिविलाइजेशन देखने को मिल जाएगी। एक होती है इंडस वैली सिविलाइजेशन और दूसरी है मेसोपोटामिया और तीसरा है इजिप्ट। ओके, अब टाइम पीरियड की बात करें तो कब से कब तक इंडस वैली सिविलाइजेशन का टाइम पीरियड चल रहा था, तो देखो इंडस वैली सिविलाइजेशन को बनाया गया था तैंतीस सौ बीसी में। उसके बाद ये अपनी पीक पर पहुंचा छब्बीस सौ लेकर छब्बीस सौ से लेकर उन्नीस सौ बीसी तक, और एक टाइम पे खत्म हो गया, पूरी तरह से डिक्लाइन हो गया लगभग चौदह सौ बीसी के बाद, ठीक है। यहाँ पर पूरी तरह से डिसअपियर हो चुका था। नाउ अब हमें सिर्फ और सिर्फ वहाँ पे चीज़ें मिलती हैं कि लोग कैसे रहते थे, क्या क्या सामान इस्तेमाल करते थे, तो वही सारी चीज़ें आज के टाइम पर कवर की भी जाती हैं लगातार, और बहुत सारी चीज़ें आज के टाइम तक हम लोग को नई नई मिलती रहती हैं। और मैंने जैसा बताया जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है कौन कौन से एरियाज के अंदर कवर किया गया है, पंजाब को कवर करता है, सिंध, बलूचिस्तान, राजस्थान, गुजरात और वेस्टर्न उत्तर प्रदेश को भी कवर करता है। यहाँ पर बहुत सारी जगह हैं जो कि आपको देखने को मिल जाएंगी, जैसे कि इंपॉर्टेंट साइट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। कालीबंगन है, लोथल, धोलावीरा, रंगपुर, सुरकोडा, उसके बाद यहाँ पे बनलन देखने को मिल जाएगा। पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी साइट्स हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन की इंपॉर्टेंट साइट्स है, जैसे कि हड़प्पा, मोहनजोदारो, वाली, रोपर, ये सब कहाँ कहाँ पर आपको ये देखने को मिल जाएगा। राजस्थान के अंदर ये कालीबंगन है जैसे मैंने आपको बताया। उसके बाद यहाँ पर हरियाणा के अंदर आपको राखी घड़ी देखने को मिल जाएगा। उसके बाद इधर आपको गुजरात में धोलावीरा देखने को मिल जाएगा, इधर लोथल देखने को मिल जाएगा, पाकिस्तान में मोहनजोदाड़ो हो गया, और इधर उसके बाद हड़प्पा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा अगेन पाकिस्तान में। देन उसके बाद इधर आपको इंडस रिवर देखने को मिल जाएगी, तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। ये कुछ चीज़ें हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट वाली साइट्स मैंने बताई हैं, हालांकि और भी बहुत सारी साइट्स हैं, बट जहां पर सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस बने हैं पिछले कुछ सालों में वो इन्हीं साइट से बने हैं। अब यहाँ पर इंडस वैली सिविलाइजेशन के कुछ और भी खास बात है, कुछ और फीचर्स हैं। जब हमने देखा, जब हम लोग को आगे चीज़ें मिलने लगी कि हाँ कैसे लोग रहते थे उस समय, क्योंकि ये डिसअपियर हो चुका था चौदह सौ बीसी के आसपास हमें पता चला। तो अब यहाँ पे जब डिसअपियर हुआ था, जब हमें चीज़ खोज रहे थे हम लोग, तो बहुत चीज़ें मिली, जैसे सिटाडल मिला, लोअर टाउन मिला, ग्रेट बाथ मिला, क्या क्या चीज़ यहाँ पर आप देख पाओगे, ग्रेनरी मिली, लोग जो अपने अनाज को जिस प्रकार से रखते थे, ठीक है, इस तरीके का यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर था। ग्रेट बाथ इसको बोलते हैं, यहाँ पर लोग नहाया करते थे। उसके बाद सिटाडेल हुआ करता था और लोअर टाउन, मतलब इस जो स्ट्रक्चर मैं बना रहा हूँ इसको ध्यान रखना, फिर से मैं बनाता हूँ। ये जो ये जो ऊपर वाला पार्ट है इसको सिटाडेल बोला जाता था और जो नीचे वाला पार्ट है उसको लोअर टाउन बोला जाता था। सिटाडेल वाले पार्ट में बहुत सारे रिचर सेक्शन वाले लोग रहा करते थे, लोअर टाउन पे यहाँ पर बहुत सारे यहाँ पर पुअर सेक्शन वाले लोग रहा करते थे, तो उसके बारे में आपको ध्यान रखना है। उसी के साथ बहुत सारे पॉट्स, मटके, खिलौने, ये सारी चीज़ें हम लोग को मिलती रहती थी, बहुत सारी ज्वेलरीज वगैरह भी मिलती रहती हैं अभी भी। यहाँ पर क्या है, लार्ज नंबर ऑफ सील्स वगैरह भी डिस्कवर करी गई हैं। सील्स क्या होती हैं आगे मैं आपको बताने वाला हूँ। और फिर हमने देखा कि लोग एग्रीकल्चर में क्या करते थे, खेती बाड़ी में, तो यहाँ पर इनका सबसे ज़्यादा जो कल्टीवेशन था वो कॉटन का था, कपास को ही सबसे ज़्यादा ये कल्टीवेशन करते थे। उसके बाद बहुत सारे जो एनिमल्स हैं उनको पाला करते थे ये लोग, शीप, गोट्स, पिग्स को पाला करते थे। और कौन कौन सी फसलें थी जिनके ऊपर काम करते थे, वो wheat, barley, cotton, ragi, dates and peas का इस्तेमाल करते थे। और यहाँ पे आप कह सकते हो जो व्यापार वगैरह भी चलता था इंडस वैली सिविलाइजेशन का इन सब चीज़ों के रिगार्डिंग, और वो व्यापार करते थे सुमेरियन से। सुमेरियन कौन? मेसोपोटामिया से, मतलब ये व्यापार करते थे, तो आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ेंगे, अब यहाँ पर कुछ और मेटल प्रोडक्ट्स भी पाए गए हैं। मेटल प्रोडक्ट्स के अंदर जैसे कॉपर, ब्रॉन्ज, टिन, लेड, ये सारी चीज़ें मिलती हैं। गोल्ड एंड सिल्वर हम लोगों को मिला है, आयरन वहाँ पे इतना देखने को मिला नहीं है फिलहाल, यहाँ पर ये सारी चीज़ें हमें मिली हैं। उसके बाद बहुत सारे रिलीजियस बिलीफ्स मिले हैं, जैसे कि देखो कोई भी टेम्पल जैसी चीज़ तो मिली नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ पर जो मेल और फीमेल जो देवता हैं वो मिले हैं। उसके बाद यहाँ पर पशुपति सील हम लोगों को मिला है। पशुपति सील कुछ इस प्रकार की सील मिली है। यहाँ पे आप एक डीटी देख पाओगे, एक देवता है, इन्होंने मुकुट पहन रखा है, इधर बफेलो बना हुआ है, इधर टाइगर है, ऊपर एलिफेंट है, इधर राइनोसोरस है। कुछ इस प्रकार के स्ट्रक्चर्स हम लोग को देखने को मिले हैं। ये उस उस जमाने में यहाँ पर ये चीज़ें ड्रॉ करी होंगी। उसके बाद कुछ पॉटरीज मिली हम लोग को, मटके सटके मिलते रहते थे बहुत सारे। रेड पॉटरी डिज़ाइन करी गई है ब्लैक पर, ऐसे यहाँ पे पॉटरीज हो गई, छोटे छोटे मोती, चूड़ियाँ, ईयर रिंग्स, वेसल्स, ये सारी चीज़ें हम लोग को मिली हैं वहाँ से।
इन सब चीज़ों का लोगों ने इस्तेमाल किया है, ठीक है। ये सब जब आप नितिन सिंघानिया की बुक पढ़ोगे आर्ट एंड कल्चर वाली, तो वहाँ पे आपको सब कुछ देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आर्ट फॉर्म्स में क्या मिला है हम लोगों को, डांसिंग गर्ल मिला है, प्लस बियर्डेड प्रीस्ट किंग मिले हैं। डांसिंग गर्ल आप लोगों को ये वाली गर्ल देखने को मिलेगी, आर्ट फॉर्म में ये स्ट्रक्चर मिला है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बियर्डेड प्रीस्ट मिले हैं, एक ऐसे पंडित जी जिसको हम लोग बोलते हैं। यहाँ पर आप कह सकते हो उन्होंने डिज़ाइन वाला शॉल पहन रखा है, इस पर एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है, मतलब लोगों को डिज़ाइन वगैरह की फैशन की नॉलेज थी। यहाँ पर आप देख पाओगे बियर्ड काफ़ी स्टाइलिश है, तो फैशन की नॉलेज थी इन्हें, तो आपको ये ध्यान में रखना है। उसके बाद आप कह सकते हो छोटी छोटी इमेज है जो कि हम लोग पहले देखते थे हिस्ट्री की बुक्स में। मैंने जब बहुत मतलब पहले जब हमने स्कूल टाइम पे ये बुक पढ़ी है तब यहाँ पर हम लोगों को ये सारी पिक्चर दिखाई देती थी, लेकिन तब पता नहीं था हाँ इसका इतना बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है लाइफ में आगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, जो भी है आपके रिलेटिव्स में जो भी छोटे बच्चे हैं उनको कहो यार अच्छे से मतलब पढ़ें ध्यान लगा के, क्योंकि ये चीज़ें लाइफ में आगे काफ़ी काम आती हैं। जैसे हम लोग एन सी ई आर टीज़ वगैरह जो यूपीएससी वाले उनको वापस से एन सी ई आर टीज़ पढ़नी पड़ती हैं, ठीक है। अगर हम लोग शुरू से एन सी ई आर टीज़ को कवर कर, वेल वैसे भी हम लोग क्या करते हैं स्कूल एज में कुछ नहीं सिखाया जाता, रटो पेपर दो और पास हो, सिर्फ इतना ही तो करा जाता है। उसकी वजह से यहाँ पर थोड़ा सा हम लोग पीछे रह जाते हैं। उसके बाद बात करेंगे कुछ और फैक्ट्स के बारे में। जो लोथल है वो एक डॉक यार्ड देखने को मिल जाएगा। लोथल जो जगह गुजरात के अंदर है, जैसे मैंने आपको बताया, वो ऐसी जगह थी जहाँ पे शिप्स वगैरह निकलते थे। उसके बाद बहुत सारे जो डेड बॉडीज़ थी उनको एक लकड़ी का कॉफिन बनाकर उसमें दफनाया जाता था। उसके बाद इंडस वैली जो स्क्रिप्ट है ना वो अभी भी पूरी तरह से हम लोगों ने डिसिफर नहीं करी है, मतलब अभी भी हम लोग को बहुत सारी चीज़ें हैं इसके बारे में नहीं पता है। स्क्रिप्ट को अभी भी हम लोग पूरी तरह से सॉल्व नहीं कर पाए। बहुत सारी चीज़ें तो हम लोग को पता चल गई है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें नहीं पता चली है। आने वाले टाइम पर हम लोग हो सकता है और भी चीज़ें हम लोग को इंडस वैली सिविलाइजेशन के रिगार्डिंग देखने को मिल जाए। उसके बाद अभी मैंने आपको बताया द्रविडियन लैंग्वेज का काफ़ी बड़ा लिंक है यहाँ पर। तो द्रविडियन लैंग्वेज क्या है, सबसे पहले हम लोग इसको समझेंगे। तो ये बहुत ज़्यादा पुराने ज़माने की बोले जाने वाली द्रविडियन लैंग्वेज देखने को मिल जाएगी, ठीक है। और ये जो प्रोटो द्रविडियन है इसने लगभग 21 द्रविडियन लैंग्वेज को बढ़ावा दिया आगे। जो द्रविडियन लैंग्वेज है इसके अंदर आपको 70 लैंग्वेज देखने को मिल जाएंगी जो कि साउथ एशिया के अंदर बोली जाती हैं। 215 मिलियन जो लोग हैं वो इसको बोलते हैं। इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका के अंदर ये लैंग्वेज बोली जाती हैं, ठीक है। इसके अंदर कौन कौन सी लैंग्वेज आ जाएंगी, तेलुगु, तमिल, कन्नड़, मलयालम, ये सारी लैंग्वेजेस आपको देखने को मिल जाएंगी, तुलु, कोडावा। और उसके बाद यहाँ पे बहुत सारे द्रविडियन स्पीकर देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि शेड्यूल ट्राइब्स हो गए, ठीक है, कुरुख हो गए ईस्टर्न साइड में, गोंडी हो गए सेंट्रल इंडिया के अंदर। तो ये सारे शेड्यूल ट्राइब्स वाले लोग भी यहाँ पर ये लैंग्वेज बोलते हैं। उसके बाद बहुत सारी लैंग्वेज और भी आपको देखने को मिल जाएगी, जैसे कि भारत के अंदर अगर हम लोग लैंग्वेजेस की बात करें तो इंडो आर्यन फैमिली की लैंग्वेज बोली जाती है, द्रविडियन फैमिली की, और उसके बाद टिबेटो बर्मन फैमिली की। जो इंडो आर्यन फैमिली के अंदर लैंग्वेजेस आपको देखने को मिल जाएंगी वो है हिंदी, बंगाली, मराठी, उड़िया, पंजाबी, उर्दू। द्रविडियन के अंदर कन्नड़, तमिल, तेलुगु, मलयालम। टिबेटो बर्मन फैमिली के अंदर मणिपुरी, हेती और हिमालय। तो यहाँ पर ये सारी लैंग्वेजेस है जो कि ज़्यादातर पॉपुलर हैं, तो यहाँ पर आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। तो इन्फॉर्मेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट थी। अभी पता यह चला है कि वो लोग मीट डोमिनेट्स भी थे, मतलब मीट वगैरह भी खाते थे, तो इसी वजह से आर्टिकल चर्चा में है।
ओके, नाउ आगे बढ़ेंगे। अगला आर्टिकल आपका एनवायरनमेंट के सेक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और एनवायरनमेंट का टॉपिक जो है वो एनवायरनमेंट का सिलेबस जो है वो आपका आता है जीएस पेपर थ्री के अंदर। आर्टिकल में बात हुई है राइज इन हीट वेव्स। जो हीट वेव्स हैं वो काफ़ी हद तक बढ़ती हुई नजर आ रही है, गर्मी है वो काफ़ी हद तक बढ़ती हुई नजर आई है। न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि हाल ही में एक स्टडी आई है, स्टडी में पता यह चला लगभग तीन लाख छप्पन हज़ार लोगों की जान गई है साल दो हज़ार उन्नीस के अंदर। उसके पीछे का मेन कारण है ये बढ़ती हुई गर्मी, ठीक है। ये जो हीट वेव्स हैं इसके कारण यहाँ पर ये इन लोगों की जान गई है। आर्टिकल आप देख पाओगे, अगेन Indian Express का आर्टिकल है और इसको काफ़ी डिटेल में एक्सप्लेन किया गया था। आज के जो ज़्यादातर आर्टिकल्स हैं वो Indian Express के ही हैं, आपको देखने को मिल जाएंगे। पहले तो हम समझेंगे ये हीट वेव क्या है। तो हीट वेव एक ऐसी कंडीशन होती है जहां पर जो एयर का यानी हवा का जो टेम्परेचर होता है वो काफ़ी हद तक बढ़ जाता है। इनफैक्ट इतना बढ़ जाता है कि इंसानों से झेला नहीं जाता, बहुत सारे लोगों से झेला नहीं जाता और उनकी डेथ हो जाती है। इंडिया के अंदर जो हीट वेव है वो मार्च और जून के आसपास देखने को मिलता है, क्योंकि इनफैक्ट वहाँ पर गर्मी भी उस समय ज़्यादा पड़ती है, तो हीट वेव भी इसी समय पर ज़्यादा तगड़ी देखने को मिलती है। उसके बाद जो हीट वेव है एक एबनॉर्मल हाई टेम्परेचर है। अगर हम लोग इसकी बात करें तो नॉर्मल टेम्परेचर से लगभग पाँच छः डिग्री सेल्सियस ज़्यादा टेम्परेचर की जो हवा होती है वो कहीं ना कहीं हीट वेव कहलाती है और ये काफ़ी बुरी तरह से अफेक्ट करती है लोगों को भी। अब यहाँ पे हम लोग बात करेंगे एग्जैक्टली इस हीट वेव का क्या इंपैक्ट पड़ता है। सबसे पहले तो हार्ट स्ट्रोक, यानी दिल से जितनी बीमारियां होती हैं एक तरीके से हार्ट स्ट्रोक डायरेक्टली यहाँ पर स्ट्रोक हो सकता है किसी भी व्यक्ति को इस हाई टेम्परेचर की वजह से। साथ ही साथ उसके हार्ट डिजीज, जो दिल के रिगार्डिंग जितनी बीमारियां हैं वो उत्पन्न हो सकती हैं, रेस्पिरेटरी डिजीज हो सकती हैं, डायबिटीज़ वगैरह, ये सारी दिक्कतें देखने को मिल सकती हैं बहुत सारे लोगों को। साथ ही साथ हेल्थ केयर कॉस्ट बढ़ जाएगा। ऑब्वियस ही बात है, जब यहाँ पे बंदा बीमार पड़ा है तो अब उसका हॉस्पिटलाइजेशन का चार्ज, इमरजेंसी रूम विजिट और भी बहुत सारा खर्चा यहाँ पर बढ़ जाता है, तो आपको ध्यान रखना है। देन उसके बाद लेसेंस वर्कर्स प्रोडक्टिविटी, यहाँ पर एक इंपैक्ट ये भी है कि अगर गर्मी ज़्यादा पड़ेगी तो उससे क्या होगा, जो वर्कर होगा उसकी प्रोडक्टिविटी काफ़ी कम हो जाएगी, वो अच्छे से काम नहीं कर पाएगा, उसकी जो एनर्जी है वो सब कुछ डाउन हो जाएगी, एक तरीके से पूरा जो हाई हीट है उसके अंदर एक्सपोज हो जाएगा वो व्यक्ति। तो उसके बाद यहाँ पर एक और इम्पैक्ट यह है कि जंगलों के अंदर आग लगती हुई नजर आ जाती है। जो भी यहाँ पर ड्राई फॉरेस्ट होते हैं वहाँ पर हीट की वेव, हीट वेव्स की वजह से जो गर्मी इतनी तेज़ी से बढ़ रही है उसकी वजह से भी काफ़ी हद तक आग लग जाती हैं। तो वाइल्ड फायर्स भी काफ़ी हद तक देखने को मिल जाते हैं, फॉर एग्जाम्पल यूएस के अंदर देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो क्लाउड फॉर्मेशन है वो होता नहीं है। जब गर्मी ज़्यादा पड़ेगी तो ऑब्वियस ही बात है आसमान क्लियर रहेगा, क्लाउड फॉर्मेशन होगा नहीं। जब क्लाउड ऊपर बादल बनेंगे नहीं तो क्या होता है, सन का जो रेडिएशन है वो डायरेक्ट ग्राउंड को हिट करता है, वो भी कहीं ना कहीं हमारे लिए नुकसान है। देन उसके बाद वेजिटेशन के ऊपर बहुत बुरा इफेक्ट पड़ता है क्योंकि सूखा पड़ जाता है। जैसे जैसे गर्मी पड़ती है पानी सूख जाता है, ये सब कुछ चीज़ें सूखी सूखी पड़ जाती हैं। इससे क्या होता है, जब चीज़ें सूखा हो जाएगा तो उससे जो क्रॉप्स हो गया या ये सारी चीज़ें हो गई काफ़ी हद तक हमारी डैमेज हो जाती हैं। उसके बाद एनर्जी की डिमांड बढ़ जाती है। आप नाम से समझ गए होंगे, एनर्जी की डिमांड मतलब गर्मी ज़्यादा बढ़ रही है तो आप चीज़ें भी ज़्यादा खरीदते हो, मतलब चीज़ें ज़्यादा खरीदने का मतलब आपके पास एसी है और भी सारी चीज़ें हैं, एसी हो गया, फ्रिज हो गया, कूलर हो गया, फ़ैन हो गया, ये सारी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। इससे क्या होता है, जो एनर्जी कंजम्पशन होता है, इलेक्ट्रिसिटी वगैरह होती है, वो ज़्यादा कंज्यूम की जाती है। अब जब इलेक्ट्रिसिटी वगैरह ज़्यादा कंज्यूम की जाएगी तो ये क्राइसिस भी देखने को मिल जाते हैं और ये आप कह सकते हो कि ज़्यादा कंजम्पशन होने के बाद जो पावर रिलेटेड इशूज़ हैं वो भी बढ़ते हुए नजर आते हैं।
क्वेश्चन ये है, इसका लिए रिकमेंडेशन क्या होगा? रिकमेंडेशन पहला ये है, आपको कूलिंग मेजर उठाने पड़ेंगे। कूलिंग मेजर यानी आपको एनवायरनमेंट को ठंडा करना होगा। एनवायरनमेंट को ठंडा करने के पीछे का एक बहुत बड़ा यहाँ पर आप कह सकते हो कि ये सोल्यूशन है, वो है ग्रीन स्पेस। आपको अपने शहरों के अंदर हरे भरे स्पेस को बनाने पड़ेंगे, पेड़ पौधे ज़्यादा से ज़्यादा लगाने पड़ेंगे। आज के टाइम पर आप देख रहे होंगे किसी भी शहर में बहुत मुश्किल से ही कोई यहाँ पर खाली जगह है, कोई पार्क्स हैं या ये सारी चीज़ें, अदरवाइज सब घर ही घर बने पड़े हैं। तो यहाँ पे green city sorry green space को आपको बनाना पड़ेगा जो कि काफ़ी हद तक हेल्प करेगा। उसके बाद क्लाइमेट चेंज को आपको कम से कम करना पड़ेगा। अब ये क्लाइमेट चेंज कम कैसे होगा? जब आप कार्बन एमिशन कम करोगे, क्योंकि पोल्यूशन हो रहा है कहीं ना कहीं, ये जो हीट वेव बढ़ रही है, गर्मी बढ़ रही है, इसके पीछे का मेन कारण पॉल्यूशन भी है। और जो पॉल्यूशन है इसको हम लोग कम करेंगे तो ऑब्वियसली बात है कहीं ना कहीं टेम्परेचर के ऊपर काफ़ी बड़ा इफेक्ट पड़ता हुआ नजर आएगा। उसके बाद यहाँ पे बोला इफेक्टिव प्रिवेंटिव मेजर्स, आपको चीज़ों को स्टडी करना पड़ेगा, आइडेंटिफाई करने के बाद कुछ ऐसे स्टेप उठाने पड़ेंगे जो कि कहीं ना कहीं इन चीज़ों को रोकते हुए नजर आए। उसके बाद दुनिया भर में बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए उठाए जाते हैं, भारत बहुत सारे इनिशिएटिव्स उठाता है हीट वेव्स को लेकर। दुनिया भर में बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन है, for example World Health Organization, World Economic Forum, first global forum on heat and health, first global forum for environment, ये सब मिलकर जो वेदर है उसको यहाँ पे इंप्रूव करने के लिए यहाँ पे वर्क करती है। उसके बाद इंडिया के अंदर भी नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है जो कि बहुत सारी गाइडलाइंस वगैरह जारी करता है हीट वेव के रिगार्डिंग, तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल था। अगला आर्टिकल हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाला है। हेल्थ आता है आपका जीएस पेपर टू के अंदर। तो यहाँ पे आर्टिकल में चर्चा हो रही है पोलियो के बारे में। तो न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि हाल ही में इंडिया ने डिसाइड किया है कि वो अफगानिस्तान के जो लोग आ रहे हैं, क्योंकि आपको मालूम है अफगानिस्तान के अंदर क्या क्राइसिस क्रिएट हो चुके हैं, अफगानिस्तान पर तालिबान का कब्जा हो चुका है, तो बहुत सारे लोग जो हैं अफगान से वापस से निकल कर आ रहे हैं। जो लोग वापस से इंडिया में आ रहे हैं, ठीक है, वापस से बुलाया जा रहा है, तो उनको पोलियो की वैक्सीन दी जाएगी। पोलियो, अब आपको अगर कोविड की वैक्सीन देते हो तो समझेंगे, लेकिन ये पोलियो की वैक्सीन क्यों दी जा रही है, तो इसको हमें समझना है। पोलियो की वैक्सीन इसलिए दी जा रही है क्योंकि अफगानिस्तान और पाकिस्तान इकलौती ऐसी दोनों कंट्रीज हैं जहां पर पोलियो अभी भी एक बहुत बड़ी बीमारी है। तो हो सकता है बहुत सारे लोग पोलियो बीमारी लेकर आ जाए कंट्री के अंदर, उसको फैला दें, तो वो चीज़ें रोकनी है हमें, क्योंकि इंडिया अभी पोलियो फ्री डिक्लेयर हो चुका है। इंडिया के अंदर कोई भी पोलियो वाला बीमारी नहीं देखने को मिलेगी। तो अब क्या है, अफगानिस्तान से लोग आ रहे हैं तो कहीं ना कहीं लेकर आ सकते हैं, इसी वजह से जो लोग आ रहे हैं उनको पोलियो वैक्सीनेशन दिया जा रहा है। आप देख पाओगे यहाँ पर Indian Express का अगेन एक आर्टिकल है, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब हम पोलियो के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो पोलियो एक तरीके से आपको डेडली वायरल इन्फेक्शन डिजीज देखने को मिलती है जो कि आपके डायरेक्ट ब्रेन को अफेक्ट करती है। और ये तीन टाइप के होते हैं, एक तो होता है वाइल्ड पोलियो वायरस टाइप वन, दूसरा टाइप टू, तीसरा टाइप थ्री। तीनों काफ़ी खतरनाक हैं, ठीक है। इनसे क्या होता है, पैरालिसिस हो जाता है। पैरालिसिस इवन यहाँ पे बहुत सारे लोगों की डेथ हो जाती है। ये सारी चीज़ें यहाँ पर हम लोग को देखने को मिलती हैं। अब ये फैलता कैसे है, तो ये जो वायरस है ये ट्रांसमिट होता है, काफ़ी हद तक फैलता है पर्सन टू पर्सन, ठीक है, व्यक्ति से व्यक्ति में फैल जाता है। अगर यहाँ पर किसी का झूठा वगैरह ये सारी चीज़ें हो गई, या कॉन्टेमिनेटेड वाटर, फूड, यहाँ पर इसके थ्रू यहाँ पर ये सारी चीज़ें फैलती हुई नजर आ जाती हैं।
उसके बाद ये काफ़ी हद तक उन बच्चों को अफेक्ट करता है जिनकी उम्र पाँच साल से कम है, ठीक है। आप देखते होंगे बच्चों को पोलियो वायरस की ये जो ड्रॉप्स हैं ये पिलाई जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर उन बच्चों को पिलाई जाती है जिनकी पाँच साल से कम उम्र है, क्योंकि इनको बुरी तरह से अफेक्ट करता है, इनके नर्वस सिस्टम को, प्लस पैरालिसिस वगैरह जैसी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल जाती हैं। क्वेश्चन ये है क्या इसके कोई लक्षण हैं? देखो कोई ऐसा लक्षण तो एग्जैक्टली फील होता नहीं है, लेकिन फिर भी बहुत छोटे छोटे सिम्टम्स होते हैं। फॉर एग्जाम्पल फीवर हो गया, थकान हो गई, नौसिया, हेडेक, ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। और कुछ रेयर केसेस के अंदर जो पोलियो इन्फेक्शन है इसकी वजह से पैरालिसिस वगैरह भी देखने को मिल जाता है, जो मसल वर्क करनी कम कर देती है। और जो पोलियो है ना ये डेंजरस हो सकता है अगर यहाँ पर आप कह सकते हो ये इन्फेक्शन ब्रेन तक पहुँच जाए तो। उसके बाद इसके लिए प्रिवेंशन और क्योर क्या है, तो एक प्रिवेंशन है वो है इम्यूनाइजेशन। अब यहाँ पर पोलियो के लिए आप वैक्सीन है, वैक्सीन दो टाइप्स की देखने को मिल जाएगी, एक है ओरल पोलियो वैक्सीन जो कि ड्रॉप वाली पिलाई जाती है, और एक है इंजेक्टेबल पोलियो वैक्सीन जो कि बॉडी के अंदर सुई के माध्यम से इंजेक्ट की जाती है। ओके, उसके बाद यहाँ पे हाल ही में अभी क्या हुआ है, बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर पोलियो काफ़ी तेज़ी से बढ़ता हुआ नजर आया है। दो, 2019 के अंदर जो पोलियो आउटब्रेक रिकॉर्ड किया गया था फिलीपींस के अंदर, Malaysia, Ghana, Myanmar, China, Cameroon, Indonesia और ईरान के अंदर ये पोलियो काफ़ी तेज़ी से बढ़ता हुआ नजर आया है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें, जो ओरल वैक्सीन वायरस है ना, यहाँ पर एक तरीके से यह हेल्प करेगा। साथ ही साथ यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो ये वायरस है रिसेंटली बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर यहाँ पर ये बढ़ते हुए नजर आए। उसके बाद इंडिया और पोलियो का अगर हम लिंक करें तो इंडिया ने लगभग रिसीव कर लिया है अपना पोलियो फ्री सर्टिफिकेशन 2014 में ही। और ये जो सर्टिफिकेशन है ये दिया था वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने, मतलब इंडिया पोलियो फ्री हो चुका है और इसका सर्टिफिकेट इंडिया को मिल चुका था 2014 के अंदर। और आज के टाइम पर क्या हो रहा है कि बहुत सारे लोग अफगानिस्तान से रिटर्न कर रहे हैं, इसी वजह से हम लोग को कंसर्न ये है कि वापस से पोलियो ना आ जाए यहाँ पर इंडिया के अंदर। तो उसी वजह से यहाँ पर जो भी लोग आ रहे हैं उनको यहाँ पर पोलियो का वैक्सीनेशन प्रोवाइड किया जा रहा है। उसके बाद दुनिया भर पे एक प्रोग्राम चलाया जाता है ग्लोबल पोलियो एरेडिकेशन इनिशिएटिव, जो कि दुनिया भर में पोलियो को कम से कम करने की कोशिश करता है। और एक चीज़ और ध्यान रखनी है, वर्ल्ड पोलियो डे भी हम लोग ऑब्जर्व करते हैं साल में एक बार 24 अक्टूबर को, तो आपको ध्यान रखना है वर्ल्ड पोलियो डे ऑब्जर्व किया जाता है। इंडिया के अंदर यहाँ पे बहुत सारे प्रोग्राम चलाए जाते हैं, जैसे पल्स पोलियो प्रोग्राम जो कि पोलियो को कम करने में मदद करता है। उसके बाद इंटेंसिफाई मिशन इंद्रधनुष 2.0, यहाँ पर यह भी पोलियो को कम करने में मदद करता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ। अगला article again GS paper one history, यानी कि खासकर आर्ट एंड कल्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा, साथ ही साथ इकोनॉमी जीएस पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट रहेगा। यहाँ पर चर्चा हो रही है geo tourism in north east के अंदर, तो ये आर्टिकल द हिंदू के अंदर आया था, डिटेल में काफ़ी हद तक कवर किया कि जो जियोलॉजी स्पेशल जो आप कह सकते हो इनिशिएटिव है, इसका कहना यह है, sorry geological survey of India है, मैंने दूसरी बॉडी का नाम बता दिया, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये geological survey of India exactly GSI के बारे में बात हो रही है, तो जीएसआई ने लिस्ट आउट किया है कि लगभग जो जियो टूरिज्म साइट्स हैं नॉर्थ ईस्ट के अंदर वो खुल जाएंगी कुछ यहाँ पे कोविड नाइन्टीन के प्रिकॉशंस को लेते हुए। मतलब कोविड की वजह से ये सब कुछ लॉकडाउन लगा और जो टूरिज्म वगैरह है, लोग घूमने जा रहे थे, वो भी चीज़ें बंद हो गई थी। लेकिन अब जो नॉर्थ ईस्ट वाला एरिया है, जैसे आसाम मिजोरम जहाँ पर है, ठीक है, वो वाला एरिया के अंदर अभी के लिए जो इंपॉर्टेंट साइट्स हैं उनको ओपन किया जा रहा है।
तो रिसेंटली हुआ क्या है, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने आइडेंटिफाई किया है कुछ जियोलॉजिकल साइट्स हैं नॉर्थ ईस्ट के अंदर, वहाँ पर जियो टूरिज्म को प्रमोट किया जाएगा, टूरिज्म बढ़ाया जाएगा। टूरिज्म बढ़ाएंगे तो उससे क्या फ़ायदा होगा आगे मैं आप लोगों को बताऊंगा। लगभग बारह लोकेशन है नॉर्थ ईस्ट इंडिया के अंदर जिनको यहाँ पे प्रमोट करने की बात की गई है। जियोलॉजिकल हेरिटेज साइट्स क्या होती हैं, यानी कि जो हमारे विरासत स्थल हैं बहुत पुराने हो चुके हैं, उनको यहाँ पे एक तरीके से यहाँ पे प्रोटेक्शन के तौर पर रखा गया, प्रोटेक्ट करते हुए रखा गया है। अब वहाँ पर क्या है, टूरिज्म वगैरह प्रमोट करने की बात की गई है। तो आपको ध्यान रखना है बहुत ज़्यादा पुराने हो चुके हैं जो भी हमारे विरासत स्थल हैं, उनको हम लोग हेरिटेज साइट्स बोलते हैं। बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स भी आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर साइट्स की बात हो रही है तो जियो हेरिटेज साइट्स बहुत सारी हैं हमारे पास, जैसे कि मैरीन गोंडवाना हो गया, मैडविन गोंडवाना फॉसिल पार्क है छत्तीसगढ़ के अंदर, शिवालिक वर्टिब्रेट फॉसिल पार्क है हिमाचल प्रदेश में, स्ट्रामेटोलेट पार्क है राजस्थान के अंदर, पिलो लावा है कर्नाटका के अंदर। ये सारे आपको जगह देखने को मिल जाएंगी। तिरुमाला हिल्स है आंध्र प्रदेश के अंदर, लोनार लेक है महाराष्ट्र के अंदर, और भी ऐसी बहुत सारी हमारे पास ये साइट्स हैं, ठीक है, खासकर जो हेरिटेज साइट्स हैं। उसके बाद यहाँ पे जियो टूरिज्म एग्जैक्टली क्या होता है, जियो टूरिज्म का मतलब यह है किसी पर्टिकुलर जगह पर मान लो कोई विरासत स्थल हो गई, ठीक है, लोग जाकर घूमना पसंद करेंगे वहाँ पर, हमारे कल्चर से रिलेटेड है, तो यहाँ पे क्या है कि लोग आएंगे, जब लोग आकर घूमेंगे वहाँ पर तो इससे क्या होगा, कम्युनिटी आपस में इन्वॉल्व होगी, अलग अलग कम्युनिटी के लोग आएंगे, कम्युनिटी इन्वॉल्वमेंट मिले बढ़ेगा। साथ ही साथ जो लोकल इकोनॉमी है, जब लोग आएंगे तो पैसा भी खर्चेंगे वहाँ पर, कुछ ना कुछ खरीदेंगे, तो क्या होगा, उस जगह की इकोनॉमी वगैरह भी ग्रो होती हुई नजर आएगी। तो ये आपको ध्यान रखना है। उसी के साथ जो हमारी संस्कृति है, हमारा जो पुराना विरासत स्थल है, उसको हम लोग प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करवाएंगे और उनको रिस्पेक्ट भी मिलेगी। तो यहाँ पर आप कह सकते हो ये इसका फोकस है। तो बहुत सारी साइट्स हैं नॉर्थ ईस्ट के अंदर जो कि आज के टाइम पर खोली जाएंगी, जैसे मजूली असम के अंदर है। मजूली एक रिवर आइलैंड है, ठीक है, दुनिया भर में एक लार्जेस्ट आइलैंड बोला जाता है जो कि ब्रह्मपुत्र रिवर के ऊपर बना है। उसके बाद संगीतसर सो है, ये अरुणाचल प्रदेश के अंदर है, इसको एक मधुरी एक बेसिकली इसको मधुरी लेक के नाम से जाना, माधुरी लेक के नाम से जाना जाता है। उसके बाद लोकटक लेक है मणिपुर के अंदर, ठीक है, एक लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है नॉर्थ ईस्ट के अंदर, तो इसको भी खोला गया है। उसके बाद और भी बहुत सारी जगह है, जैसे मेघालय के अंदर है थेरीघाट, उसके बाद असम के अंदर है उमानगा, ठीक है, उमंदा, उसके बाद जो है और भी बहुत सारी जगह है, त्रिपुरा के अंदर है उनाकोटी, अरुणाचल प्रदेश के अंदर है संगत सारसो, और मिजोरम के अंदर है रेकेक तलांग, उसके बाद नागालैंड के अंदर है नागा हिल्स, और सिक्किम के अंदर है स्ट्रेटमोलाइट पाइक सॉरी स्ट्रेमेटोलाइट पार्क। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, ये कुछ चीज़ें जो कि ओपन की जा रही हैं जियो टूरिज्म के पर्पज़ से, यहाँ पर टूरिज्म को ओपन किया जाएगा। अब ये सब काम किया गया है एक तरीके से recently geological survey of India के द्वारा। तो ये जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया क्या है, इसके बारे में पता होना होना चाहिए, प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। तो जीएसआई को सेटअप किया गया था 1851 में, ठीक है, और यहाँ पर ये किसके अंडर में आता है, मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के अंडर में आता है। इसका मेन फंक्शन क्या है, इसका मेन फंक्शन है जो भी हमारे ये विरासत स्थल हैं उसको एक तरीके से आगे लेकर आना, उनको प्रमोट करना, साथ ही साथ जो जियो साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन है उसको अपडेट करना। इसका जो मेन हेडक्वार्टर है वो आपको कोलकाता के अंदर देखने को मिल जाएगा।
अगला आर्टिकल डिफेंस एंड सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाला है। डिफेंस एंड सिक्योरिटी आपका जीएस पेपर थ्री के अंदर स्टैंड करता है, तो आपको ध्यान रखना है। हम आप बात करेंगे एक्सरसाइज कोंकण 2021 के बारे में, तो ये एक्सरसाइज किस किस कंट्रीज के बीच में हुई है, इसका क्या फायदा होगा, इसके बारे में डिस्कशन होगा। यह आर्टिकल पीआईबी से लिया गया है और आपको मालूम होना चाहिए पीआईबी एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है क्योंकि गवर्नमेंट का डेटा यहाँ पर आता है डायरेक्टली। और यहाँ पर आप देख पाओगे न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि इंडिया और यूके के बीच में ये नेवल एक्सरसाइज हो रही है कोंकण 2021। रिसेंटली यहाँ पर एक्सरसाइज कंडक्ट करवाई गई है इंडिया और यूके के बीच में। यहाँ पर आईएनएस तबर गया था, यानी इंडियन नेवल शिप तबर था। उसी के साथ यहाँ पर इंग्लिश चैनल के अंदर जो एचएमएस वेस्टमिंस्टर था ये भी था। मतलब क्या है, दोनों तरफ के शिप्स थे, क्योंकि नेवल एक्सरसाइज है, नेवी है, तो बेसिकली दोनों तरफ से, यानी भारत का शिप भी था प्लस यूके का शिप भी था, दोनों ने मिलकर अभ्यास किया है, दोनों ने मिलकर एक दूसरे को कुछ ना कुछ नया सिखाया होगा। हम लोगों ने कुछ इन्फॉर्मेशन वहाँ शेयर करी होगी, उन्होंने उन लोगों ने हमें कुछ इन्फॉर्मेशन दी होगी। इससे क्या होता है, दोनों कंट्रीज़ का जो डिफेंस कोऑपरेशन है वो भी बढ़ता हुआ नजर आएगा। अब ये एग्जैक्टली जो अभ्यास है ये कहाँ पे हुआ है, तो ये नेवल एक्सरसाइज करवाई गई है इंग्लिश चैनल में, और इंग्लिश चैनल यूके और फ्रांस के बीच में है। ऊपर यूके हो गया, नीचे फ्रांस हो गया, यहाँ पर आपको इंग्लिश चैनल देखने को मिल जाएगा। इसी जगह पर ये एक्सरसाइज कंडक्ट करवाई गई है भारत और यूके के बीच में, और ये बायलैटरल कोंकण एक्सरसाइज थी जो इंडिया और यूके ने मिलकर कंडक्ट करी है। और इस कोंकण एक्सरसाइज का ये एक नया एडिशन होगा, ऑब्वियसली बात है। ये कोंकण एक्सरसाइज जो ये अभ्यास है ना, बहुत पहले से हम लोग करते हुए आ रहे हैं दोनों कंट्रीज, लगभग 2004 के अंदर इसकी शुरुआत हुई थी, अभी आज के टाइम तक इसको फॉलो कर रहे हैं हम लोग। और इंडिया और यूके के बीच में और भी बहुत सारी एक्सरसाइजेस होती हैं, जैसे कोंकण के अलावा कौन कौन सी हो गई, एक्सरसाइज इंद्रधनुष हो गया, ये एयरफोर्स एक्सरसाइज है, और अजय वॉरियर हो गया, ये ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है। तो आपको ध्यान रखना है इसके बारे में, ये कुछ एक्सरसाइज हैं जो कि इंडिया और यूके के बीच में होती हैं। प्रीलिम्स और मेंस दोनों के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद यहाँ पे क्या है, अभी क्या हुआ है ना, भारत का यहाँ पर आईएनएस तबर था, यानी इंडियन नेवल शिप तबर था, ये एक फ्रिगेट है। फ्रिगेट मतलब छोटे जहाज होते हैं, छोटे शिप होते हैं, उनमें वेपन्स वगैरह सब कुछ होता है। फ्रिगेट से बड़े डिस्ट्रॉयर होते हैं, तो आपको ध्यान रखना है फ्रिगेट से बड़े वाले शिप होते हैं वो डिस्ट्रॉयर, लेकिन फ्रिगेट थोड़े से साइज में छोटे होते हैं। तो यहाँ पर ये तलवार क्लास फ्रिगेट है जिसको आप कह सकते हो कि कमीशन किया गया था 2004 में रशिया के अंदर। तो इसने यहाँ पर एक तरीके से आप कह सकते हो कि ज्वाइन किया है इस नेवल एक्सरसाइज को, इस नेवल एक्सरसाइज के अंदर ये था। और यहाँ पर ये जो फ्रिगेट्स वगैरह हैं ज़्यादातर आईएनएस तेग हो गया, आईएनएस तरकश, त्रिकंड, तलवार, त्रिशूल, ये कुछ और फ्रिगेट्स हैं जो कि यहाँ पर रशिया की मदद से हमने बनाए हैं। रशिया के साथ हमने ज्वाइंट साथ में मिलकर प्रोडक्शन किया है इंडिया और रशिया ने मिलकर। और अभी आपको मालूम होगा साल 2016 में एक और एग्रीमेंट हुआ है, इंडिया और रशिया ने मिलकर एक इंटर गवर्नमेंटल एग्रीमेंट किया था कि हम लोग चार क्रिवक और तलवार स्टील फ्रिगेट्स को खरीदेंगे। और अभी यहाँ पर दो फ्रिगेट हमारे पास आ चुके हैं जो कि अभी की न्यूज़ है, और अभी दो फ्रिगेट हम लोग बनाने वाले हैं इंडिया और रशिया साथ में मिलकर। तो आपको ध्यान रखना है ये सारे जो फ्रिगेट्स हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारे भारत के नेवल एक्सरसाइज के लिए, साथ ही साथ यहाँ पर नेवी के लिए। और अभी नेवल एक्सरसाइज के अंदर कौन सा फ्रिगेट गया है तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है, आईएनएस तबर। अब यहाँ पर देखो एट द लास्ट ये बहुत इंपॉर्टेंट पिक्चर है, इसको आप लोग सेव करके रख सकते हो। जैसे मैंने बताया भारत के जो मैरीटाइम एक्सरसाइज है वो अभी यूके के साथ कौन कौन सी है, एक तो कोंकण जो यहाँ पर चर्चा हो रही है, उसके अलावा यूके के अलावा बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ और भी हम लोग अभ्यास करते हैं, मैरीटाइम एक्सरसाइज करते हैं। वो कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं और कौन कौन सी एक्सरसाइज का नाम है तो आपको ध्यान रखना है। प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, प्लस वेरियस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। श्रीलंका के साथ जो भारत एक्सरसाइज करता है मैरीटाइम एक्सरसाइज, उसका नाम है श्रीनेक्स। जापान के साथ, सॉरी बांग्लादेश के साथ जो करता है उसका नाम है Bongo Sagar and I N bin corporate. Japan के साथ करता है उसका नाम है जिम्पैक्स। ओमान के साथ नसीम अल बहर, रशिया के साथ इंदिरा, ठीक है, उसके बाद कतर के साथ जैर अल बहर, इंडोनेशिया के साथ समुद्र शक्ति, थाईलैंड के साथ इंडो थाई कॉर्पोरेट, मलेशिया के साथ एमकॉर, सिंगापुर के साथ सिम्बैक्स, ऑस्ट्रेलिया के साथ ओसिंडेक्स और जापान और यूएस के साथ मालाबार एक्सरसाइज। तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। I hope आप लोगों को सभी आर्टिकल्स अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।